स्वागत है बच्चों हमारे चैनल पर। हम आपके लिए लेकर आए हैं कक्षा नौ विज्ञान विषय का कार्यपत्रक, जो कि उपचारात्मक शिक्षण कार्यपुस्तिका में से लिया हुआ है, उसका हल। विषय वस्तु दी हुई है परमाणु अणु, अधिगम बिंदु दिए हुए हैं, भौतिक एवं रासायनिक परिवर्तन, संदर्भ दिया हुआ है कक्षा सात अध्याय छः। पहला प्रश्न है, निम्नलिखित वक्तव्य सत्य है अथवा असत्य। लकड़ी के लट्ठे को टुकड़ों में काटना एक रासायनिक परिवर्तन है, तो ये बात असत्य है, इसलिए हम यहाँ गलत का चिन्ह लगा देंगे। मक्खन का बर्तन में पिघलना भौतिक परिवर्तन है, ये बात सही है, तो यहाँ सही का चिन्ह लगा देंगे। भाप का संघनन एक रासायनिक परिवर्तन नहीं है, सही बात है, ये भौतिक परिवर्तन है, इसलिए यहाँ भी सही का चिन्ह लगा देंगे। लोहा और जंग एक ही पदार्थ हैं, ये बात गलत है, तो यहाँ गलत का चिन्ह लगा देंगे। लोहा और जंग अलग अलग पदार्थ होते हैं। प्रश्न नंबर दो है, आप अपने दैनिक जीवन में बहुत से परिवर्तन देखते हैं, इनमें एक या अधिक पदार्थ सम्मिलित हो सकते हैं। नीचे कुछ परिवर्तन दिए गए हैं, देखकर बताइए कि क्या इन्हें वापस मूल स्वरूप में बदला जा सकता है। पहला है दूध का दही बनना। तो दूध का दही बनने में दही तो बन जाता है, लेकिन दही से पुनः दूध प्राप्त नहीं किया जा सकता है, तो यह हमारा एक रासायनिक परिवर्तन है और इसको हम इधर कॉलम में यहाँ लिखेंगे। फिर दूसरा है कोयले का जलना। कोयला जलकर जब राख बन जाता है तो पुनः कोयला नहीं बनता है, यह भी रासायनिक परिवर्तन है, इसको मूल स्वरूप में नहीं बदला जा सकता, इसलिए इसको भी यहाँ लिखेंगे। फिर है पानी में शक्कर घोलकर विलयन बनाना, यह भौतिक परिवर्तन है। शक्कर घोल करके विलयन बनाने पर विलयन को पुनः गर्म करके भाप बना करके हम शक्कर को अलग कर सकते हैं किसी भी विधि से, तो इसको मूल स्वरूप में बदला जा सकता है, इसलिए इसको हम यहाँ लिखेंगे। खींचा हुआ रबर बैंड, ये भी भौतिक परिवर्तन है और पुनः मूल अवस्था में बदला जा सकता है, इसलिए इसको यहाँ लिखेंगे। बर्फ़ से पानी बनाना, यह भी भौतिक परिवर्तन है, बर्फ़ से पानी बन जाती है, पानी से पुनः बर्फ़ बना सकते हैं, इसलिए इसको हम यहाँ लिखेंगे। जल को उबालकर भाप बनाना, यह भी एक भौतिक परिवर्तन है और इसको भी मूल स्वरूप में वापस बदला जा सकता है, भाप को जल में और जल को भाप में, तो इसलिए इसको भी यहाँ लिखेंगे। फिर है लोहे पर जंग लगना, यह रासायनिक परिवर्तन है और इसमें मूल स्वरूप में नहीं बदला जा सकता है। लोहे पर जंग लग जाती है तो लोहा खराब हो जाता है, इसलिए इसको यहाँ लिखेंगे। तो इस तरह से ये हमारा कार्यपत्रक नंबर बत्तीस पूरा होता है। आगे के कार्यपत्रक देखने के लिए बच्चों जुड़े रहिए हमारे चैनल से और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। धन्यवाद।